हे गाइस, होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। मैं हूं आपका educator mister Virendra Singh. Hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे। कभी-कभी ऐसा होता है कि CSIR एग्जामिनेशंस के एप्लीकेशन फॉर्म आ जाते हैं और एप्लीकेशन फॉर्म को हम फिलअप भी कर देते हैं, लेकिन किसी वजह से, किन्हीं गलतियों की वजह से उस फॉर्म में त्रुटि हो जाती है, मिस्टेक्स हो जाते हैं और उन मिस्टेक्स को हम चाहते हैं कि चेंज कर ले, मे बी हमारे नाम में, हमारे डेट ऑफ बर्थ में, हमारे आधार कार्ड के नंबर में या किसी और चीजों में जो है त्रुटियां होने के चांसेस हैं। तो हम ये जानना चाहते हैं कि क्या वो त्रुटियां जो हैं वो एडिट की जा सकती हैं। सवाल ये आता है कि एडिटेबल है, चेंज किया जा सकता है या नहीं। तो इसका सीधा सा जवाब ये है कि यस, किया जा सकता है, लेकिन यहाँ पे एक टर्म्स एंड कंडीशंस है। टर्म्स एंड कंडीशंस ये है कि CSIR जब एप्लीकेशन फॉर्म निकालता है तो एप्लीकेशन फॉर्म का एक स्पेसिफिक डेट होता है कि आपको विद इन डेट ही भरना है, उसके बाहर आप फॉर्म को नहीं भर सकते। ठीक उसी तरीके से जब फॉर्म भर लेने के बाद कुछ दिनों के बाद, एक वीक दो वीक के बाद वो एक करेक्शन विंडो निकालता है। उसका एक डेट दो चार दिनों के लिए, एक दिनों के लिए जो है वो क्या है, खोलेगा वो करेक्शन विंडो। कभी-कभी एक ही दिन के लिए खुलता है करेक्शन विंडो, तो आपको अवेयर रहना पड़ेगा कि वो करेक्शन विंडो जो है कब ओपन होता है। उस करेक्शन विंडो के टाइम में आप अपने एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड के थ्रू लॉगिन करके डैशबोर्ड पे आप अपने इंफॉर्मेशन को चेंज कर सकते हैं अगर आपने कभी कोई त्रुटि करी है। बट याद रहे कि ये जो करेक्शन विंडो है ये बहुत ही शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए होता है। ऐसा नहीं कि दस दिनों के लिए चल रहा है, कभी भी मन गए कभी भी एडिट करके चल गया, नहीं, आप कभी भी एडिट नहीं कर सकते। इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, इसके लिए जो है आपको सिर्फ करेक्शन विंडो का वेट करिए, वहां पे जाइए। और याद रहे करेक्शन विंडो में जो है खासकर अगर आपको एक से दो दिन का समय मिला है तो रात में कोशिश करिए, क्योंकि रात में सर्वर में थोड़ी सी प्रॉब्लम, कभी-कभी क्या होता है इतने ज्यादा लोग लोड ले लेते हैं कि सर्वर तुरंत नहीं चलता जब भी ओपन होता है। तो रात में कोशिश करेंगे आसानी से हो जाएगा। कई बार करेक्शन विंडो के सर्वर्स में थोड़ी इशू हो सकती है। तो yes, you can edit the information, but yes definitely एक क्राइटेरिया ये है कि सिर्फ करेक्शन विंडो के अंदर ही आप एडिट कर पाएंगे। ठीक है, सो ये रहा इंफॉर्मेशन। होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and all the best.